हेलो डियर स्टूडेंट, जय हिंद जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodiya Jobnet Jaipur से स्वागत करता हूं आप सभी का RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP के इस विशाल प्लेटफॉर्म पे सभी का स्वागत है। भाई आज हम लोग क्रॉप्स पढ़ने वाले हैं और क्रॉप्स चल रही है, वेजिटेबल क्रॉप्स चल रही है और आज हम लोग सीधा सब्जियों पे आ जाएंगे। और ये पर्सनल कमेंट यहाँ अलाउ नहीं है। Raju Kumawat ji, R K Sharma ji, please personal comment आपको नहीं करना है। अगर कोई नंबर इधर से उधर सेंड करना है तो व्हाट्सएप के द्वारा ही करना है, अदरवाइज आपको यहाँ से हाइड कर दिया जाएगा। पर्सनल कोई भी ना तो किसी को पूछना है, आपको शायद नए हैं ये राजू कुमावत जी यहाँ, बेटा ऐसे नहीं करना आप, आप है ना, इस तरह से नंबर यहाँ पे सार्वजनिक तौर से यहाँ पर नंबर नहीं डालने हैं। ये प्लेटफॉर्म आपके स्टडी के लिए है, ना कि कोई पर्सनल चैटिंग करने के लिए। इसलिए प्लीज दोबारा आपके नंबर आपका आएगा ही नहीं वापस दोबारा कभी कमेंट, अगर ऐसी गलती दोबारा हुई तो। तो प्लीज स्वागत है सभी का, welcome in the Rajdhani educational group Pachkodiya. This is whole group vegetables. Now we are going to study Cole Crops. Cole Crops. कोल फसलें, कोल फसलें ये पढ़ेंगे। तो आ जाए भाई सारे के सारे। वेरी गुड मॉर्निंग सभी को, जय राजधानी, नमस्कार, सत श्री अकाल, सब्बा खैर। आ जाए तो शुरू करते हैं कोल फसलें। और आज हम कोल फसलों में पहले बेसिक पढ़ेंगे इनके बारे में। इनको आप चाहो तो हिंदी में गोभी वर्गीय सब्जियां भी कह सकते हो भाई, गोभी वर्गीय सब्जियां। स्वागत है सभी का। भाई साहब महेंद्र प्रताप जी, शाम को होता है ये काम, बंदूक की आवाज इस क्लास में नहीं निकलेगी। इस क्लास में कैसे बंदूक की आवाज निकालोगे? चार जगह, चार चार जगह ये क्लास है बेटा, इसमें नहीं होगा। तो कोल सब्जियां पढ़ेंगे। पहले तो मैं आपको बता दूं कौन कौन सी कोल सब्जियां या गोभी वर्गीय सब्जियां होती है। आप जिसको नहीं जानते उसको बता देंगे कि सर मैं ये नहीं जानता, मैं उसको आपको दिखा दूंगा। सबसे पहले है पत्ता गोभी। पत्ता गोभी चाहे तो आप इसको अंग्रेजी में केबेज कह सकते हो, केबेज। ये है गोभी वर्गीय या कोल फसल, कोल सब्जी, राइट है भाई। दूसरी होगी फूल गोभी, फूल गोभी, फूल गोभी अंग्रेजी में कहते हैं इसको कॉलीफ्लावर है। तो ये दूसरे नंबर की गोभी वर्गीय सब्जी हो गई या कोल फसलें हो गई। तीसरी हो गई गांठ गोभी, गांठ गोभी, गांठ गोभी, और चौथी हो गई आपकी ब्रोकली, ब्रोकली। तो ये सारी की सारी जो है ना इसके अंदर आती है गोभी वर्ग के अंदर चार फसलें आती है भैया, पत्ता गोभी, फूल गोभी, गांठ गोभी और ब्रोकली, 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 ब्रोकली। अब इनको कोल फसलें कहते क्यों है भाई? कोल फसलें इसलिए कहते हैं क्योंकि इनकी जो उत्पत्ति हुई है वो हुई है एक जंगली चट्टानी पत्ता गोभी से। गांठ गोभी दिखाओ भाई, गांठ गोभी दिखाओ, सीधा गांठ गोभी डाल देने का भाई। गांठ गोभी देखी हुई तो है आपकी, नहीं देखी हुई? ये लो, ये नहीं है, ये नहीं है, ये मूली है, ये वाली, दिस वन, इसको जर्मन ट्रिप टर्निप भी कहते हैं। ये वाले देख ले, गांठ गोभी देख ले। ब्रोकली दिखाओ, ब्रोकली एक बहुत ज्यादा ग्रीन वो होती है, दिख गई गांठ गोभी? ब्रोकली दिखाओ, लो भाई ब्रोकली देख लो। ब्रोकली एक बिल्कुल हरी सी गोभी होती है, ये रे, खुल जा ब्रोकली, ये वाले, मेरी रब क्या ब्रोकली है प्रभु, ऐसी ब्रोकली सबको ही उपलब्ध करवाओ। क्या ब्रोकली है, या लाइक दिस। कभी नहीं देखी ब्रोकली? मैंने बहुत देखी है, बहुत सब्जी खाई है ब्रोकली की। दिख तो गई अब सभी को। हाँ, इसका हरा ही होता है पूरा फूल ही, हरी हरी गोभी हो गई एक तरह से। ये ग्रुप ब्रोकली, ये ब्रोकली, ब्रोकली पड़ी है लाइक दिस। चलिए भाई, ये ब्रोकली हो गई, सभी को दिख गई, एकदम मस्त दिख गई, क्या ब्रोकली है। तो ये इस ग्रुप में आती है। चलिए ब्रोकली हो गया, गोभी हो गई, पत्ता गोभी हो गई, सारी हो गई, गांठ गोभी भी हो गई। अब ये आया शब्द कहां से, ये कोल शब्द कहां से आया? तो कोल शब्द तो जंगली गोभी से आया, जंगली चट्टानी पत्ता गोभी से आया भाई, जंगली चट्टानी पत्ता गोभी से आया तेरा कोल, क्योंकि ये जंगली चट्टानी पत्ता गोभी है ना, इसको बोलते हैं कोलवर्ट, कोलवर्ट, कोलवर्ट। जंगली चट्टानी पत्ता गोभी कहलाती है कोलवर्ट। जंगली चट्टानी पत्ता गोभी कहलाती है कोलवर्ट। बस यही कोलवर्ट इसको बना गया cole crops, cole crops, cole crops. हर बच्चे को क्लियर होता चला जा रहा होगा भाई। तो ये है कोल फसलें। कोल फसलें पत्ता गोभी होती है, फूल गोभी होती है, गांठ गोभी होती है, ब्रोकली होती है। कोल शब्द जो है जंगली चट्टानी पत्ता गोभी कोल वर्ड से आ गया भाई। इसके बाद सारी की सारी ये प्रोटोगाइनी होती है, सारी की सारी जो गोभी है या कोल फसलें, हम कोल फसलों की बात चल रहे हैं, किसी गोभी की बात नहीं कर रहे। कोल फसलें सारी की सारी होती है प्रोटोगाइनी, आयरा प्रोटोगाइनी, प्रोटोगाइनी आई रे। अब देखिए प्रोटो, इनका अर्थ क्या होता है? प्रोटो बोले तो पहले, प्रोटो या प्रोटो पहले या पहले, प्रोटो या प्रोटो पहले या पहले, तो प्रोटो मीन्स हो गया पहले। और गाइनी वर्ड का मतलब होता है gynoecium, G Y N O E C I U M, और गाइनोसियम कहते हैं भैया जायांग। जायांग बोले तो स्त्री केसर। दूसरा शब्द क्या आता है इसके लिए? स्त्री केसर। ये क्या होता है? मादा जननांग होता है पुष्प का, मादा जननांग। तो प्रोटो बोले तो पहले, गाइनी बोले तो गाइनोसियम यानी स्त्री केसर या जायांग, ये पहले पकता है भाई। तो सारी की सारी कोल सब्जियां प्रोटोगाइनी का मतलब मादा पुष्प होता है या मादा भाग जो होता है वो पहले पक जाता है, मादा पहले बन जाता, मतलब परिपक्व हो जाता है, नर बाद में होता है। अब ऐसे किसी फसल में मान लो नर हो तो उसको बोलते हैं प्रोटो एंड्री। प्रोटो वही पहले, पहले पहले प्रोटो है। एंड्री बोले तो एंड्रोइसियम, एंड्रोइसियम। और एंड्रोसियम किसे कहते हैं भाई? एंड्रोसियम कहते हैं पुंकेसर को, पुमंग को, सॉरी पुमंग को बोलते हैं। पुमंग, पुंकेसर इसकी इकाई होती है पुमंग। और पुमंग जो है वो नर जननांग है भाई, नर जननांग है भाई। तो किसी में अगर एंड्रोइसियम पहले पके, andro is always use for male and gyne is always use for female. एक मोबाइल नंबर है रमेश स्वामी जी, वो टाइप कर ले और उस पर व्हाट्सएप कर ले।
जो भी कोई जानकारी चाहिए उसके लिए व्हाट्सएप नंबर यहां से मानस प्रताप सिंह जी आपको टाइप करके दे रहे हैं। और गाइनेंड्रोमॉर्फ, वीरेंद्र भाई गाइनेंड्रोमॉर्फ हो गया, दोनों हो जाए, वो ड्रोसोफिला मिलता है। गाइनेंड्रोमॉर्फ एक वर्ड आता है गाइनेंड्रोमॉर्फ, गाइनो भी होता है एंड्रो भी होता है, मॉर्फ यानी रूप। वो जो ड्रोसोफिला होता है ना उसका आधा भाग तो स्त्री का होता है, आधा भाग पुरुष का होता है, मतलब आधा मेल आधा फीमेल, वहां पर वर्ड आता है गाइनेंड्रोमॉर्फ। चलिए, तो मुझे लग रहा है दोनों वर्ड मैं आपको समझाने में कामयाब रहा हूं। और ये प्रोटोगाइनी जो है ना, ये तो भैया बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, क्योंकि कोल फसलें यहां पर यही तो निकल रही है भाई, कोल फसलें यहां पर यही तो निकल रही है, कहां कौन सी निकल रही है। और पीडीएफ मिल गई, कानाराम जी कहते हैं सर आज तो हिंदी और जीके की सारी पीडीएफ मिल गई, तूफान आ गया, शायद कुछ रह गई होगी थोड़ी बहुत, बाकी डाल दी, लगभग डाल दी आज। आज पीडीएफ डाल दी गई है भैया आपको व्हाट्सएप पे, नहीं मिली तो वापस जो इस ग्रुप के ऊपर अपना लिंक भेजे, वो नाम भेजे या कुछ भी लिख के भेजे, आपको लिंक मिलेगा। तो ये हो गया प्रोटोगाइनी। गोभी वर्गीय फसलों में एक केमिकल मिलता है सल्फोरेफेन। गोभी जो वर्गीय कोल फसलें, कोल फसलें होगी में एक केमिकल मिलता है जिसका नाम है sulforaphane, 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 sulforaphane. गोभी में मिलता है केमिकल सोनियो, गोभी में मिलता केमिकल सोनियो, नाम है उसका सल्फोरेफेन, रेफेन, रेफेन। अजय परमार जी कह रहे आ गई सर, पीडीएफ आ गई भाई, नंबर बता रहे हैं ना, कोई बात नहीं, जिनके पास नहीं आई वो दोबारा ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो गोभी पर के फसलों में एक केमिकल मिल गया भैया sulforaphane, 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 sulforaphane. Sinigrin भी मिलता है सभी में, जितनी भी गोभी वर्गीय सब्जियां हैं उनमें सिनीग्रीन भी, क्योंकि सरसों की बहनें ही तो है ये भाई, सरसों क्रूसीफेरी, गोभियां भी क्रूसीफेरी, तो ये सारे के सारे उसी ग्रुप के हैं, इसलिए यहां पर सिनीग्रीन भी मिल गया है। तो गोभी वर्गीय फसलों में मिलता सल्फोरेफेन, गोभी वर्गीय सब्जियों में मिलता है sinigrin, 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 sulforaphane, sinigrin, sulforaphane, sinigrin, sulforaphane, sinigrin, right है भाई। इसमें जो गंध आती है, आप देखना कभी गोभी वालों में अलग ही गंध आती है, वो आती है मिथा डाई मिथाइल ट्राइसल्फाइड, विशेष गंध। गोभी वर्गीय सब्जियों में विशेष गंध भी आती है दोस्त, गंध भी आती है, स्पेशल टाइप ऑफ स्मेल आती है, है ना, खुशबू आती है, और वो होती है dimethyl trisulphide, dimethyl trisulphide, dimethyl trisulphide, dimethyl trisulphide. तो गंध तो आई डाईमिथाइल ट्राइसल, अरे भाई बोल दिया ना, नहीं आई तो अब थोड़ी मिलेगी, हाथों हाथ ही, हाथों हाथ थोड़ी मिलेगी। जिन्होंने ग्रुप ज्वाइन कर रखा उन सबको मिल गई भाई, आपको नंबर दे दिया, आप ज्वाइन कर लेना, मिल जाएगी। इतना क्या सीरियस हो गया यार, हम्म मिल जाएगी बेटा, जिनको नहीं मिली वो ग्रुप नंबर डाल दिया अभी आपको, और डाल दे एक बार भाई।
तो सभी कोल फसलों में सिनिग्रीन मिल गया, सिनिग्रीन मिल गया, सल्फोरेफेन मिल गया, सल्फोरेफेन मिल गया। और गंध क्यों आई भाई? डायरामिथाइल ट्राइसल्फाइड गंध लाई है गोभी में, डाईमिथाइल ट्राइसल्फाइड गंध लाई है गोभी में। वो है डाईमिथाइल, भाई याद हुआ डाईमिथाइल ट्राइसल्फाइड, ये किसमें गंध लेके आ गई? गोभी में, गोभी में, गोभी में, गोभी में। तो मुझे लग रहा है यहां तक हम लोग क्लियर कर पाए हैं। सबसे पहले तो किसका ऊपर, किसका ऊपर, तो पत्ता गोभी, फूल गोभी, गांठ गोभी, ब्रोकली सारी हो गई। हम्म उसके बाद में हम आपको सीधा ले चलते हैं इसके प्रमुख कीट पे। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है डायमंड बेक मोथ। इन सभी फसलों का, इन सभी वेजिटेबल्स का एक कीट है जो इनका दुश्मन है, उसका नाम है डायमंड बेक मोथ। क्या नाम भाई? Diamond, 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 diamond. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Back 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 moth moth moth, diamond back moth. क्या लगता है भाई? डीबीएम, डायमंड। बहुत गजब क्वेश्चन। गोभी वाली डायमंड बैक मॉथ, गोभी वाली डायमंड बैक मॉथ, गोभी वाली सब्जियों में लगता डीबीएम, डायमंड बैक मॉथ, गोभी वालों का है ये प्रमुख कीट वीरा, डीबीएम प्रमुख कीट। समझ में आ गया भाई? पूछ ले उनको, पूछ ले यार, कल्पेश भी पूछ ले ऊपर किसका पहले और पूछ ले बेटा, ऐसे क्यों बेवकूफ की तरह। हम्म हो गया भाई। तो डायमंड बेक मोथ बस। अब ये सारी की सारी होती है परपरागित, सारी की सारी कोल फसलें है परपरागित। कोल बोले तो भाई गोभी, ब्रोकली, पत्ता गोभी, गांठ गोभी सारी आ गई। ये सारी की सारी होती है परपरागित, क्रॉस पोलिनेटेड, सारी की सारी होती है क्रॉस पॉलिनेटेड, क्रॉस पॉलिनेटेड। सारे के सारे क्वेश्चन वेरी मोस्ट है, एक का एक क्वेश्चन मोस्ट है भाई। इनका ज्यादा खा जाए कोई गोभी के पीछे पड़ा रहे, क्योंकि गोभी देखो मेरी तो फेवरेट है भैया, गोभी ज्यादा खाने से हो जाता है गोइटर, गोइटर। गोभी अधिक खाओ गोइटर हो जावे, तो गोभी ज्यादा खाने से हो जाता है गलगंड रोग, गोइटर। तो मत ना खावे रे ज्यादा गोभी तू एक साथ, ज्यादा गोभी रे एक साथ, गोइटर तेनू हो जावे रे। याद कर डालने का भाई, छोड़ने का नहीं, कल के लिए कुछ नहीं छोड़ने का, जो भी है वो आज ही है, कल फिर पता नहीं क्या होगा। तो मैं एक बार शुरू से रिपीट कर रहा हूं, ये मैं पढ़ा रहा हूं आपको, बेसिक पढ़ा रहा हूं कोल सब्जियों के बारे में या कोल वेजिटेबल्स के बारे में। पत्ता गोभी इधर आ चुकी है, फूल गोभी इधर आने वाली है, गांठ गोभी इधर आने वाली है, ब्रोकली भी इधर आ गई है भाई। कोल फसलें जो है उनका उत्पत्ति स्थल कहां है, इन सब का उत्पत्ति स्थल मतलब उत्पत्ति हुई है वो एक जंगली चट्टानी, या यूं कह दो जंगली चट्टान में रहने वाली पत्ता गोभी जिसका नाम था कोलवर्ट, इसलिए बन गई ये कोल फसलें। ये प्रोटोगाइनी होती है, मादा पहले पकता है भाई, प्रोटो बोले तो पहले, गाइनोइसियम, गाइनी बोले तो मादा, तो मादा पुष्प पहले पक जाते इसलिए प्रोटोगाइनी। सारी की सारी कोल फसलें होती है प्रोटोगाइनी। सल्फोरेफेन इनके अंदर मिला है, सल्फोरेफेन इनके अंदर मिला है केमिकल, सिनिग्रीन इनके अंदर मिला है। और ये खुशबू जो दे रही है, गोभी वाली जो खुशबू आ रही है वो आ रही है डायरमिथाइल ट्राइसल्फाइड, डायरमिथाइल ट्राइसल्फाइड। इनका मुख्य जो कीड़ा है diamond back moth, diamond back moth, diamond back moth, diamond. तो जितनी भी गोभी वाली सब्जियां है, बोले तो Cole Crops है, उनका मुख्य कीड़ा कौन? बोला sir diamond back moth, diamond back moth, diamond back moth. उसके बाद सारी की सारी होती है परपरागित, सारी की सारी होती है दोस्त परपरागित, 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 परपरागित होती है सारी की सारी। सर कल आने से पहले आज हो जाता है, कल आता ही नहीं, कल कभी नहीं आता, सही बात है। तो ये सारी की सारी इसके अंदर प्रॉब्लम्स होती है। कोल सब्जियां अगर ज्यादा खा गए, कोल सब्जियां ज्यादा खा गए तो हो जावेगा गलगंड रोग, गोइटर डिजीज, गलगंड रोग, गोइटर डिजीज, गोइटर डिजीज या गलगंड रोग। तो मत ना खावे रे ज्यादा गोभी एक साथ, ज्यादा रा गोभी एक साथ हो जावे तेनू गलगंड रही, बोली तो ये आपका गोइटर। इसके बाद कुछ टर्मिनोलॉजी है, देख तो रिसिनेस, हम इसकी बात आगे करेंगे, फिलहाल हमें इतना एक टर्म आता है रिशिनेस, रिशिनेस फिजिकल डिसऑर्डर इसके अंदर, ये कभी ऋषिनेस आ जाए तो ये मान लेना गोभी से संबंधित शब्द है। फ्यूजीनेस, इनको डिटेल हम लेंगे आगे। अगर कभी कोई पूछे फ्यूजीनेस वर्ड किससे संबंधित है भाई, तो वह आएगा आंसर गोभी से। ब्लाइंडनेस, इनको डिटेल लेंगे भाई लास्ट में, अंधापन या ब्लाइंडनेस, ये भी तो गोभी वाला ही तो शब्द है भाई। लीफीनेस, लीफीनेस, ये सभी गोभी में ही एक डिसऑर्डर से ज्यादा तो इनमें डिसऑर्डर ही है। तो ये सारे के सारे वर्ड जो ना भैया गोभी वाली सब्जी से संबंधित है। तो riciness, riciness, fussiness, blindness, riciness, fussiness, blindness, leafiness, सारे के सारे तो गोभी से संबंधित, सारे के सारे तो गोभी से संबंधित है।
ज्यादातर डिसऑर्डर इनको लास्ट में लेंगे, पूरा डिटेल आपको बताऊंगा क्यों होता है, कैसे होता है। फिलहाल हम याद कर रहे हैं, कभी ये वर्ड आ जाए, रिसिनेस रिसिनेस गोभी से, फ्यूजिनेस फ्यूजिनेस गोभी से, ब्लाइंडनेस ब्लाइंडनेस गोभी से, लिपिनेस लिपिनेस गोभी से, रिशिनेस रिशिनेस गोभी से, फ्यूजिनेस फ्यूजिनेस गोभी से, ब्लाइंडनेस ब्लाइंडनेस गोभी से, लिफिनेस लिफिनेस गोभी से। तो ये सारी की सारी जो शब्द है ये गोभी से संबंधित है भाई, गोभी से, गोभी से। लाइक और शेयर कर दीजिए बेटा। जो जब मैं लिंक डालता हूं ना व्हाट्सएप ग्रुप में, उसको आप डाल दिया करो प्लीज यार, इतना तो कर दिया करो भाई, थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, बच्चे थोड़ा डेढ़ सौ पौने दो सौ आते हैं, दो सौ आते हैं, कभी कभी सवा दो सौ आते हैं, तो ज्यादा आने चाहिए ना, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं बता रहा हूं, अगर आपकी ये नेचर है ना, शेयरिंग की नेचर है, जिंदगी में आगे जाओगे। और शेयरिंग की नेचर नहीं, ये सोचते हो कि मैं ही कुछ कर लूंगा, कभी कुछ नहीं कर पाओगे। बस यही लाइफ में आगे बढ़ना है, शेयरिंग नेचर। सच्ची बता रहा हूं, आप ये चाहो कि मैं ही कर लूं सारा कुछ, मेरे को मिल जाए कमाई, मेरे को हो जाए, कभी नहीं होगी आपको। इसलिए चेंज योर थॉट्स हमेशा। जब भी जैसे लिंक डलने का, उसको अपने दोस्तों को सबको डाल देने का, जितने डाल सकते हैं भाई, इतना तो करो। जो आदमी आपके लिए तीन सारे दिन भर क्लासेस लगा रहे हैं, सारे दिन भर एक रुपया आपसे नहीं ले रहे, तो इतना तो आदमी का होना चाहिए कि चलो डाल देते यार, अपना कौन सा उसमें क्या जा रहा है। ये तो होता है, देखो अपनापन इसी को कहते हैं मेरे हिसाब से, अपनापन इसी को कहते हैं बेटा, अपनापन यही होता है। और कोई नहीं फर्क पड़ना, कोई कंपटीशन नहीं होता इसे, कोई कंपटीशन नहीं होता दोस्त। शेयरिंग नेचर पे मेरा एक पूरा वीडियो बना हुआ है, शेयरिंग नेचर पे मेरा एक बहुत बड़ा लेक्चर है, बहुत बड़ा, जिसको आपको पढ़ के लगेगा कि मैं कहां जी रहा हूं, मैं अपनेपन में जी रहा हूं, जबकि शेयरिंग नेचर से आदमी कहां से कहां पहुंच पहुंच जाता है। इसलिए करो बेटा, इनको डाला करो, सबको डाल दिया करो, जितने भी ग्रुप वगैरह है, दोस्त वगैरह है, सबको डाल दो, क्योंकि आपसे आप ही ताकत है हमारी, आप ही ताकत हो सकता है साल भर बाद में तो पता नहीं कितना बड़ा चैनल हो जाएगा, लेकिन फिलहाल थोड़ा सा यूं कई बार लगता है, जैसे कई कमेंट्स आते हैं कि सर इतना खतरनाक पढ़ाते हो आप, फिर भी ये इतने सब्सक्राइबर कम क्यों है। तो इसमें बेटा आपका सहयोग चाहिए। कल से जो भी आज जैसे होगी आपके ग्रुप में आ जाता है, मैं तो पांच भाइयों को जोड़ा है, हाँ तो वो भाई सारे जब लगेंगे तो भाई परिवार तभी कहलाएगा। बाकी आप सोच रहे हो भाई मुझे ही मिल जाए, केवल मुझे ही मिल जाए, आप कभी जिंदगी में कामयाब नहीं होंगे। इसके लिए एक वीडियो डाल रखा मैंने, देखना आप, बहुत अच्छा लगेगा आपको। शेयरिंग नेचर सबसे बेस्ट नेचर होती है आगे बढ़ने के लिए। चलिए दोस्त कोई बात नहीं, फिर आप आगे चलते हैं। हम सबसे भाई समझ में आ रहा है, कोल सब्जियां होती है परपरागित, गलगंड रोग हो गया, रिसिनेस है, फ्यूजिनेस है, ब्लाइंडनेस है, लिफिनेस है, रिसिनेस है, फ्यूजिनेस है, ब्लाइंडनेस है, लिफिनेस। सबसे ज्यादा पर परागण मिलता है ब्रोकली में, सबसे भाई परपरागण तो होता ही है, लेकिन सबसे ज्यादा किसमें होता है? ब्रोकली। ब्रोकली में 95% तक मिलता है तेरा पर परागण, सबसे ज्यादा पर परागण बोले तो क्रोश पोलिनेशन।
तो सबसे ज्यादा पर परागण होवे ब्रोकली में, ब्रोकली में सबसे ज्यादा मिलता क्रॉस पोलिनेशन। बाकी तो सारी क्रॉस पोलिनेशन कर रही है भाई, सारी तो कर रही है। इसमें कड़वापन भी होता है, कभी कभी देखना आपको ब्रेसिका जितनी भी आती है उनमें कड़वापन पा, पाया जाता है, वो होता है कोलिजेट माइरोजिनेन। जितनी भी गोभी वाली है कोल फसल है, गोभी वर्गीय फसलों का कड़वापन, कड़वापन ये होता है कोलिजेट माइरोजिनेन। कोलिजेट मानस आवाज आ रही, मायरोजिनेन, जिनेन, कड़वी है कड़वी गोभी कोजी, सॉरी कोजी, कोजिलेट, कोजिलेट आएगा, कोजिलेट, कड़वी है कड़वी गोभी कोजिलेट माइरोजिनेन, कड़वी है कड़वी गोभी कोजिलेट माइरोजिनेन, कड़वी है कड़वी गो। क्यों होती है गोभी कड़वी? ये होती है कोलिजेट माइरोजिनेन के कारण। कड़वी है कड़वी गोभी कोलिजेट माइरोजिनेन, कड़वी है कड़वी गोभी कोलिजेट माइरोजिनेन, जिनेन, कोलिजेट माइरोजिनेन। विशाल बिश्नोई जी कह रहे हैं जी पंजाब तक फैला देंगे। भाई बिश्नोई जी करे बेटा, जितना हो सके उतना करना चाहिए मेरे हिसाब से, तो कोई फर्क नहीं पड़ता इससे, कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई कंपटीटर आपका, आपका कंपटीटर दुनिया में नहीं हो सकता बेटा, है ही नहीं कोई। चलिए फिर बात करते हैं सारी की सारी जो गोभी वाली सब्जियां है, बेटा आवाज आ रही इसकी क्यों आ रही? गोभी वर्गीय सब्जियां, वो देखो अगर आप सब्जी ले रहे हो तो एक वर्षीय है, केवल सब्जी ही लेना चाहते हो तो वही एक वर्षीय गाजर की तरह सबकी बाकी सब्जियों की तरह। लेकिन अगर आप बीज लेना चाहते हो, मैनू बीज दिला दे रहा गोभी वाली सब्जियों का, तो फिर ये हो जाएगी द्विवर्षीय, बाइनियल, बाइनियल हो जाएगी। और अगर आपको केवल गोभी चाहिए तो ये हो जाएगी एनुअल। मुझे लग रहा है समझ में आ रहा है। सब्जी दिला दे ये गोभी वाली सब्जियों की, तो फिर एक साल में सब्जी आ जाती है भाई, केवल सब्जी सब्जी वो आ जाती है। और अगर आपको बीज लेना है तो पहले साल में तो उसकी ग्रोथ ही हो पाएगी और दूसरे साल में लगेंगे उसके बीज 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 बीज। तो मैनू सब्जी दिला दे ये एक वर्षीय गोभी की, मैंने सब्जी दिला दे ये एक वर्षीय गोभी की, मैनू बीज दिला दे ये द्विवर्षीय गोभी का, मैनू बीज दिला दे ये द्विवर्षीय गोभी का। राइट है, समझ में आ रहा है भाई? तो सब्जी, सब्जी के लिए एक वर्षीय, बीज के लिए द्विवर्षीय। एक क्रिया होती है इसके अंदर scooping, S K double O P I N G, बोले तो स्कूपिंग, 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 ये बीज उत्पादन की एक प्रक्रिया होती है। क्या करने की होती है भाई? बीज, गोभी वाली सब्जियों का बीज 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 लेने की क्रिया है स्कोपिंग। तो ये बीजोत्पादन क्रिया होती है इनके अंदर, बीजोत्पादन की क्रिया। तो गोभी वाली सब्जियों में बीजोत्पादन की क्रिया कहलाती है स्कोपिंग, कहलाती है स्कोपिंग। याद हो रहा है भाई, स्कूपिंग कहलाती है। गोभी वाली, तो गोभी वाली सब्जियों में बीज लेने की क्रिया कहलाती है, आंसर विल बी स्कोपिंग। क्या कहलाती है भाई? Scooping, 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 बीज लेने की प्रक्रिया, स्कोपिंग रा स्कोपिंग, बीज लेने की प्रक्रिया स्कोपिंग। इसका जो मेजर डिजीज है, जैसे डायमंड बेक मोथ मुख्य कीड़ा है, तो भैया मेजर डिजीज भी तो आवेगी, और मेजर डिजीज होती है व्हाइट रस्ट रा, व्हाइट रस्ट रा, मेरा रा व्हाइट रस्ट रा, व्हाइट रस्ट रा, नान्या रा white rust, white, W H I T, white rust, सफेद रोली, वही सरसों वाली, सरसों वाली रोली। इसमें सरसों वाली तो बहन भाई है ना भाई, ये तो एक ही तो कुल के हैं सारे के सारे, इसलिए इनमें तो एक जैसा ही मिलते हैं सारी बीमारियां, कीट रोग, जैसा मूली में वैसा गोभी में वैसा ही सरसों में। ये सारा का सारा हो गया आपका आ, सरसों, और इनमें सब में एक जैसा होता है भाई। तो बीमारी, बीमारी कौन सी मिली? सफेद रोली, या इसको कहते हैं व्हाइट ब्लिस्टर डिजीज, फपोले वाली, दो सफेद फपोले वाली बीमारी होगी, व्हाइट ब्लिस्टर डिजीज। व्हाइट बोले तो सफेद, ब्लिस्टर बोले तो फफोला, फोला, फपोला है ना, या स्फोट, इंग्लिश हिंदी में इसको स्फोट भी बोलते हैं, डिजीज बोले तो बीमारी। होती किससे है भाई? तो व्हाइट रस्ट तो एल्बुगो कैंडिडा, व्हाइट रस्ट तो एल्बुगो कैंडिडा। व्हाइट रस्ट किससे होती है भाई? एल्बुगो कैंडिडा नामक फंजाई से या कवक से। अरे अरे समझ में आ रहा होगा भाई, जबरदस्त वाला। आपकी क्लास लेने से शारीरिक मानसिक थकान गायब हो जाती है। विवेक जी और बिटिया एकता का धन्यवाद। तो व्हाइट ब्लिस्टर डिजीज या सफेद रोली ये होती किससे? एल्बुगो कैंडिडा, एल्बुगो कैंडिडा। सही है भाई, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो मुझे लग रहा है हर बच्चे को क्लियर होता चला जा रहा है। स्कूपिंग क्या है? बोला सर बीज लेने की क्रिया है फूल गोभी के अंदर या गोभियों के अंदर, कोई भी गोभी हो। इसकी बीमारी कौन सी मिल गई? बोला sir white rust, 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 कीट, diamond back moth, diamond back moth. इनमें सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी भी खूब मिलती है।
कोल फसलों में, कोल कह दो गोभी वर्गीय कह दो, बात तो एक ही है भाई। तो गोभी वर्गीय सब्जियों में या फसलों में सेल्फ कंपेटिबिलिटी मिलती है, self incompatibility, sorry self incompatibility, इसको हिंदी में कहते हैं स्वनिश्चयता या स्वबंध्यता। एक्चुअली तो स्वबंध्यता कहते हैं, स्वबंध्यता या स्व अनिश्चयता, अनिश्चयता ये कहते हैं। एक्चुअली क्या होता है मैं आपको बता दूं, ये इसमें सब कुछ ठीक होता है, सब कुछ ठीक होता है, मतलब पुंकेसर अपनी जगह ठीक है, परागकण भी अच्छे हैं, वाइटल है, जननक्षम है, फिर भी निषेचन नहीं होता, फिर भी निषेचन नहीं होता, सब कुछ ठीक होने के बावजूद भी निषेचन नहीं होता, उसको बोलते हैं सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी। या आपने कभी आम का या फलों का अफलन वाले पार्ट में पढ़ा होगा, जो अनफ्रूटफुलनेस ऑफ प्लांट्स होती है, वहां पर इसको समझाते हैं भाई क्लियरिटी। वैसे मैंने समझा दिया, अभी भी समझा दिया कि सब कुछ ठीक है, जायांग अपनी जगह सही है, अंडाशय अपनी जगह सही है, पुंकेसर अपनी जगह सही है, फिर भी निषेचन नहीं हो, उसको बोलते हैं सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी। सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी क्या बोलते हैं भाई? सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी। देखते हैं कौन याद करता है। What is the self incompatibility, tell me, कौन बताएगा? देखिए, everything is okay in the flower but can't fertilise, फिर भी निषेचन नहीं कर पाए तो वो हो गई self incompatibility, self incompatibility, self incompatibility. कितने बच्चों क्लियर हो गया? सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी मिलती है तेरी गोभी वाली सब्जियों में। क्लियर हो गया तो पीएससी लिख डाले भाई, मैं समझ जाऊंगा फटाफट अभी। उसके बाद में मैंने आपको बता दिया, बीज अगर आप सब्जी ले तो एक साल वाली सब्जी ले तो एक साल वाली, और बीज ले तो दो साल वाली, दो साल वाली, दो साल। रुलानिया जी चाय की क्या है, अभी चाय चाय लिख रहे हो। सुरेंद्र रोलानिया द ग्रेट पर्सनैलिटी है हमारे यहाँ के, और वो लिख रहे हैं चाय, तो बेटा क्या चाय। क्लियर हो गया? चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सभी का। अब हम शुरू करेंगे आज वाप, अगली वाली, मतलब जो हमारी क्रॉप चालू होनी है, क्योंकि ये तो बेसिक हो गया भाई। अब हम शुरू करने वाले हैं cultivation of cauliflower, cultivation of cauliflower, cultivation of cauliflower. वो हमने बेसिक ले लिया भाई, वो हमने इसका बेसिक ले लिया। अब तो हम स्पेसिफाइड पढ़ेंगे फूल गोभी की खेती।
फूल गोभी की खेती। अब पढ़ेंगे फूल गोभी, जो इतना मोटा फूल दिखाता ना अभी आपको इसके अंदर थंबनेल के ऊपर, वो अब पढ़ेंगे। तो ये है फूल गोभी कॉलीफ्लावर या Cultivation of Cauliflower या फूल गोभी की खेती, ठीक है। हाँ, अपने फ्लोर को पोलिनेटेड नहीं कर सकता, मतलब सब कुछ ठीक है फिर भी नहीं हो रहा pollination, that will be self incompatibility. सबसे पहले बॉटनिकल नेम, मारे फूल गोभी ब्रेसिका ओलेरेसिया, मारे रा फूल गोभी ब्रेसिका ओलेरेसिया, किस्म होवे है बोट्राइटिस सोनियो। तो ये बोट्राइटिस किस्म हो जाएगी, वैरायटी हो जाएगी। तो ब्रेसिका, चलो हिंदी में लिखता हूं ब्रेसिका ओलेरेसिया, और किस्म हो गई भैया कौन सी होगी? Botrytis, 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 botrytis. आ गई तेरी फूल गोभी, फूल गोभी, फूल गोभी, आ गई तेरी फूल गोभी, फूल गोभी। फिर ज्यादा छोटे में दिखेगा नहीं काना राम जी, मजा नहीं आता फिर। ब्रेसिका ओलेरेसिया, छोटा करूं क्या? थोड़ा सा छोटा कर लो। तो काना राम जी हमारे सम्माननीय आदमी है, इनकी तो बात रखनी पड़ेगी भाई। काना राम जी ग्रेट पर्सनैलिटी है। तो क्या हुआ भाई? ब्रेसिका ओलेरेसिया किस्म botrytis, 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 botrytis. अब आ गया कुल या फैमिली। तो फैमिली तो आपको पता है ये सरसों वाले कुल की है भाई, सरसों वाले कुल की है। आप चाहो तो उसको क्रूसीफेरी कह दो, क्रूसीफेरी कह दो, चाहे ब्रेसिकेसी कह दो, एक की तो बात है। ये बोटनिकल नेम होते हैं, इसमें पहला नाम वंश का, वंश का, वंश का, दूसरा नाम जाति का, जाति का, जाति का। पहला नाम होता है वंश, ये ब्रेसिका वंश है। दूसरा नाम होता है जाति, और ये फिर आगे जो किस्म वगैरह या उपजाति आ जाती है भाई, राइट है। तो ये होता है पहला नाम वंश का, दूसरा नाम जाति का। और ये द्विनाम पद्धति है, इस पद्धति को बोलते क्या है? बॉटनिकल नाम देने की पद्धति होती है द्विनाम पद्धति। बोले तो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। मुझे लग रहा है ये कानाराम जी ने बढ़िया काम कर दिया, हैंडराइटिंग भी बढ़िया हो गई, छोटा करने से तो मजा आ गया है ना। बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, द्विनाम पद्धति। और ये द्विनाम पद्धति किसने दी थी भाई? केरोलस लीनियस, केरोलस लीनियस, जिनको फादर ऑफ टेक्सोनोमी भी कहा जाता है। हर फसल के साथ पढ़ते चले जा रहे हैं आप, हर फसल के साथ आप पढ़ते चले जा रहे हैं भाई। ये द्विनाम पद्धति है तो पक्का याद होगी, हर बच्चे के दिमाग में घुस गई होगी, बल्कि स्ट्रोक भी मार रही होगी ये तो।
और वैज्ञानिक नाम में हमेशा पहला नाम वंश का जो होता है उसका कैपिटल, पहला अक्षर कैपिटल आता है, जाति का पहला अक्षर स्मॉल आता है स्पीसीज का। और ये कैरोलस लीनियस जो है ना, इनको कहते हैं फादर ऑफ टैक्सोनोमी, वर्गीकरण विज्ञान के बाप हुए भाई, फादर ऑफ टैक्सोनोमी। और क्रूसीफेरी का नाम क्रूसीफेरी कुल क्यों पड़ा? तो गोभियां भी सरसों के परिवार की निकली, सरसों की रिश्तेदार निकली, सरसों के मामा की बेटियां निकली, सारी गोभियां। तो ये इस क्रूसीफेरी का नाम क्रूसीफेरी क्यों पड़ा? क्योंकि यहां पर जो दल होते हैं पीले रंग के सरसों वगैरह में देखा होगा आपने, जो फ्लावर्स के अंदर जो पेटल्स या दल होते हैं वो क्रॉस फॉर्म में मिलते हैं। कौन? दल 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 दल, पेटल्स हमेशा क्रॉस फॉर्म में मिलते हैं, क्रॉस क्रॉस क्रॉस, राइट है भाई। तो ये हो गया आपका जनरल इसका नाम और फैमिली किसकी? फूल गोभी की। क्या है? ब्रेसिका ओलेरेसिया, किस्म बोट्राइटिस, कुल क्रूसीफेरी। अब आ जाओ सीधा ही पुष्पक्रम। पुष्पक्रम होता है इसका रेसिमोज, मारी रा गोभी फूल गोभी को, मारा रा फूल गोभी को पुष्पक्रम रेसिमोज, मारी रा फूल गोभी को पुष्पक्रम रेसिमोज, रेसिमोज रेसिमोज रेसिमोज, मारी रा फूल गोभी को पुष्पक्रम रेसिमोज, रेसिमोज रेसिमोज रेसिमोज, मारी रा फूल गोभी को पुष्पक्रम। इनफ्लोरेंस, पुष्पक्रम को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं भाई? कोई अंग्रेजी के बच्चे भी तो हो सकते हैं ना, इनफ्लोरेंस है ना, इनफ्लोरेंस ज्यादा हो गया, इनफ्लोरेंस। तो इनफ्लोरेंस क्या मिला? व्हाट इज इनफ्लोरेंस या पुष्पक्रम? ये होता है ग्रुप ऑफ फ्लावर्स, पुष्पों का समूह, ग्रुप ऑफ फ्लावर्स, फूलों का समूह होता है उसको पुष्पक्रम कहते हैं, पुष्पों के समूह को पुष्पक्रम कहते हैं। तो इसका कैसा मिल गया? रेसी मोज रेसी मोज फूल गोभी का पुष्पक्रम, रेसी मोज रेसी मोज फूल गोभी का पुष्पक्रम। फल का प्रकार, जो फली होती है जैसे सरसों में लगती है वैसे इसका फल का भी, फल का प्रकार जो होता है वो होता है सिलिकुआ। सरसों का भी सिलिकुआ, मतलब क्या हुआ? सिलिकुआ सभी क्रूसीफेरी वालों का सिलिकुआ ही होता है दोस्त। सभी सरसों वाले जो क्रूसीफेरी कुल में आती है उन सभी के फल होते हैं सिलिकुआ। सरसों का भी सिलिकुआ, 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 गोभी का भी फल सिलिकुआ, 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 सरसों का फल सिलिकुआ, बिरा गोभी का फल सिलिकुआ, नान्या रस क्रूसीफेरी का फल, क्रूसीफेरी कोई सी भी हो सभी का फल होता है सिलिकुआ, सिलिकुआ। खाते क्या है भाई? एडिबल पार्ट क्या होता है? एडिबल पार्ट बोले तो बेटा आवाज आ रही कौन है? खाने योग्य भाग, कर्ड खाते हैं भाई, कर्ड खाते हैं भाई। बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन है। क्या खाओगे फूल गोभी का? कर्ड खावेंगे फूल गोभी का। क्या खाओगे फूल गोभी का? कर्ड खावेंगे फूल गोभी का। हम तो भैया कर्ड खावेंगे। तो खाने वाला भाग क्या हो गया? क्या खाओगे फूल गोभी का? कर्ड खावेंगे फूल गोभी का। क्या खाओगे फूल गोभी का? कर्ड खावेंगे फूल गोभी का। अब लेते हैं इसका उत्पत्ति स्थल, ओरिजिन प्लेस, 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 या कह दो उत्पत्ति स्थल। हर चीज आप कल नहीं कर पाओगे भाई, कल आपके पास टाइम नहीं है फूल गोभी के लिए, इसलिए आज ही याद कर डालने का। ब्रेसिका ओलेरेसिया, केसम बोट्राइटिस, फैमिली क्रूसीफेरिया ब्रेसिकेसी, क्योंकि दल जो है ना क्रॉस फॉर्म में मिलते हैं इस कुल के अंदर सभी में। पुष्पक्रम हो गया रेसिमोज, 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 पुष्पक्रम, पुष्पक्रम, रेसिमोज, रेसिमोज, पुष्पक्रम, पुष्पक्रम, रेसिमोज, रेसिमोज। फल का प्रकार, फल का प्रकार ये हो गया सिलिकुआ, सिलिकुआ। फल का प्रकार हो गया सिलिकुआ। खाते क्या है? मैं तो खाऊं कर्ड गोभी को, मैं तो खाऊं फूल गोभी को, कर्ड रे नान्या कर्ड रे। अब आ गई उत्पत्ति स्थल, तो उत्पत्ति स्थल इसका है साइप्रस, साइप्रस, साइप्रस एक कंट्री है साइप्रस, या फिर भूमध्य सागर के आसपास के क्षेत्र, या भूमध्य सागरीय मेडिटेरियन, भूमध्य सागरीय क्षेत्र। इस भूमध्य सागर को बोलते हैं मेडिटेरियन रीजन। तो कभी ऐसी भी आ जाए एग्जाम में कि फूल गोभी का उत्पत्ति स्थल है और मेडिटेरियन है ना रीजन आ गया, क्षेत्र आ गया, तो भी आंसर तो सही हो गया बापू, तो भी आंसर तो सही हो गया। साइप्रस की स्पेलिंग ये होती है C Y P R U double S, Cyprus, C Y P R U double S, 2018 में आया था, बहुत अच्छी बात है भाई। तो साइप्रस हो गया, मारी रे फूल गोभी साइप्रस की होवे, भूमध्य सागरीय क्षेत्र की होवे। अच्छा, उत्पत्ति स्थल कैसे मानते हैं भाई? जहां सर्वाधिक जंगली जातियां मिलती है, सर्वाधिक जंगली जातियां मिले वही तो होवे उत्पत्ति स्थल रे सोनियो। तो किधर मिला भाई सबसे ज्यादा जंगली जातियां फूल गोभी की, किधर मिला, कहां मिला? तो ये है आपका साइप्रस और भूमध्य सागरीय क्षेत्र, Mediterranean region, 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 yes. चलिए भाई सबसे आगे चल, उसके आगे चलते हैं। भारत में फूल गोभी सर्दियों में, सर्दी की बात कर रहा हूं मैं, सर्दियों में नेहा बिटिया, मैं शाम को Supervisor के बारे में बताऊंगा। नेहा राय बिटिया को शाम को, इसको एक ही क्वेश्चन चल रहा है, ये यूपी की रहने वाली बिटिया है, ये करिए सर ये Supervisor होते क्या है, मैं शाम को बताऊंगा, शाम की क्लास में बेटा मैं पूरा डिटेल बताऊंगा Supervisor क्या होते हैं, है ना, पांच मिनट तो कम से कम उसके बारे में बताऊंगा। तो भारत में जो है ना फूल गोभी, सर्दियों की बात करें, ठंड की बात करें तो आलू के बाद में दो नंबर पे आती है। अगर सर्दियों वाली फसलों की बात करें, ठंड की बात करें, किसकी बात करें भाई, सर्दियों वाली फसलें, तो सर्दियों में हम्म, क्या हो रहा है, व्हाट इज दिस, ये सर्दियां ऐसी कैसी हो रही? अब सही, आखिरकार मैं लिख गया, सर्दियों लिख गया, आठ जीत गया। सर्दियों में, सर्दियों में क्या है, सर्दियों में जो सब्जियां उगाई जा रही है, उगाई जाने वाली, उगाई जाने वाली सब्जियों में आलू नंबर वन है, आलू ऑन द टॉप है, आलू नंबर वन है, आलू ऑन द टॉप है। लेकिन फूल गोभी तो दो नंबर पे आ रही ना बापू, तो फूल गोभी आ गई दो नंबर पे, सर्दियों वाली में दो नंबर पे। आलू तो आयो नान्या एक नंबर पे, आलू तो आयो नान्या एक नंबर पे, लेकिन फूल कितने पे, फूल गोभी कितने पे आ गई, दो नंबर पे। तो सर्दियों में सबसे ज्यादा आलू आलू आलू, तो दो नंबर पे फूल गोभी। फूल गोभी भी वही परपरागित है, हमने पहले भी बात कर ली कि भैया सारी की सारी जो कोल फसलें होती है, सारी की सारी कोल सब्जियां होती है, वो परपरागित ही होती है, क्रॉस पोलिनेटेड होती है। और सबसे ज्यादा कौन सी थी, ब्रोकली। ब्रोकली, ब्रोकली कितने तक होती थी, 95% तक वो पर परागण किया करती थी। तो यहां पर फूल गोभी भी, क्योंकि सारी आ गई ना भाई, हमने पहले पूरे परिवार की बात कर ली, परिवार की बात कर ली, ये परिवार इतना अच्छा है, सारे लोग अच्छे हैं। फिर अलग से मोहन की बात करोगे तो वो भी तो अच्छा ही निकलेगा, वो भी तो अच्छा ही निकलेगा। जब आपने पूरा का पूरा पट डाला, पूरा का पूरा पट डाला उसके कोल फसलों के बारे में, तो वही तो मिलेगा। तो ये भी मिल गई पर परागित, सारी गोभियां पर परागित, सारी है ना, सारी गोभियां पर परागित। तो फूल गोभी भी निकल गई यहां पर है पर परागित, Cauliflower भी पर परागित, Cauliflower भी पर परागित होती है। सही चल रहा है भाई। फूल गोभी में पुष्प आने की क्रिया को बोलते हैं कर्डलिंग। आयो रे आयो रे पुष्प आयो रे, कर्डलिंग कहलायो रे। तो पुष्प आने की क्रिया कर्डलिंग कहलाती है। फूल गोभी के फूल है आयो, कहलायो है कर्डलिंग। भाई कर्ड खाते क्या, फूल ही तो खाते हैं, वो कर्ड कहलाता है। तो कर्ड आ गया तो कर्डलिंग।
फूल फूल आने की क्रिया क्या कहलाएगी भाई? कार्डलिंग। फूल गोभी के फूल र आयो, फूल गोभी के कार्डर आयो, कहलायो कार्डलिंग। कार्ड आवे तो कार्डलिंग रा भैया, कार्ड आवे तो कार्डलिंग। तो पुष्प आने की क्रिया कहलाती है curdling, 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 curdling. फूल गोभी के कार्ड को, जो फूल होता है उसको धूप से पीला पड़ने से बचाने के लिए एक क्रिया करते हैं ब्लांचिंग, ब्लांचिंग। धूप से बचा लो कार्ड को, ब्लांचिंग, ब्लांचिंग। धूप से बचा लो कार्ड को, धूप से बचा लो कार्ड को। तो कार्ड को धूप से बचाने की क्रिया कहलाती है ब्लांचिंग। सबको याद होनी चाहिए एक एक बच्चे को। क्या बोला मैंने? ब्रेसिका ओलेरेसिया, केसम बोट्राइटिस, कुल क्रूसीफेरी, फैमिली क्रूसीफेरी होगी, पुष्पक्रम रेसिमोज, फल का प्रकार सिलिकुआ, खाते क्या है? कर्ड खाते। और कर्ड आना क्या कहलाता है? कर्डलिंग। कर्ड आवे तो कर्डलिंग रे प्यारे। और आलू नंबर वन पे, सर्दियों में आलू तो नंबर दो पे फूल गोभी, आलू नंबर वन पे फूल गोभी नंबर दो पे, पर परागित होवे सारी की सारी गोभी वाली, गोभी वाली। और फूल आए तो कर्डलिंग। और ब्लांचिंग क्या हो गया? ब्लांचिंग। तो ब्लांचिंग, ब्लांचिंग, कर्ड को बचा लो धूप से, ये तो धूप में पीला हो जाता हो। अगर आपने ब्लांचिंग नहीं किया तो पीला हो जाएगा इसका फूल, इसका जो जो खाते हैं कर्ड वाला पार्ट है वो पीला पड़ जाएगा। तो पीलापन को रोके रे ब्लांचिंग रे। फूल गोभी के फूल को पीला होने से कौन रोकती है भाई? फूल को पीला होने से, कर्ड को पीला होने से कौन रोकती है? ब्लांचिंग, ब्लांचिंग। धूप से बचावे ब्लांचिंग, पीला होने से रोके ब्लांचिंग, ब्लांचिंग, ब्लांचिंग। क्लियर होता जा रहा भाई? तो फूल गोभी क्या कर रही है भाई? फूल गोभी में कर्ड को धूप से बचाया तो that is blanching, blanching, blanching. ये अगेती में ज्यादा करते हैं। ब्लांचिंग की जो क्रिया है, ब्लांचिंग की जो क्रिया है, धूप से बचाने की जो क्रिया है, पीला पड़ने से रोकनी, वो ज्यादा करते हैं अर्ली वेराइटीज में की क्रिया, अर्ली वेराइटीज में ज्यादा करते हैं, अगेती किस्मों में ज्यादा करते हैं। देखते कितने बच्चों को याद हो गया, देखते धूप में, धूप में बचा ले रे धूप से, धूप से, धूप से बचा ले रे धूप से, कर ले ब्लांचिंग, कर ले ब्लांचिंग, कर ले ब्लांचिंग। याद हो गया? किसमें करोगे? अगेती किस्मों में ज्यादा करते ब्लांचिंग, अगेती किस्मों में ज्यादा करते ब्लांचिंग। धूप से बचाना कर्ड को, ब्लांचिंग, ब्लांचिंग, ब्लांच, ये धूप से बचाना कर्ड को, ब्लांचिंग, ब्लांचिंग, ब्लांच। और अगेती में करते हैं माय डियर स्टूडेंट ज्यादा। अब कहां कहां ज्यादा होती है तेरी फूल गोभी?
तो एक तो तेरा अजमेर, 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 अजमेर। सबसे ज्यादा फूल गोभी किधर मिली भाई? अजमेर। नंबर दो पे मतलब JAIPUR। नंबर एक दो इधर उधर भी हो सकते हैं, डाटा में वेरी, डाटा चेंज भी हो सकते हैं भाई। और अलवर, अलवर तो धूप से चले तेरे कड़ को ब्लांचिंग है ब्लांचिंग बता दूंगा मैं, अभी जा कहीं नहीं रहा हूं, अभी तो बहुत बची हुई फसल, फिलहाल तो बेसिक तो पढ़ लो इनके सुनीता बिटिया। उसके बाद में फूल गोभी में क्या क्या मिलता है भाई, आ जाओ, क्या क्या मिलता है बता दे, क्या क्या मिलता है फूल गोभी में, क्या क्या मिले। ये अजमेर, JAIPUR, अलवर, राजस्थान की बात चल रही है भैया। यूपी वाले बच्चों को यूपी का याद करना पड़ेगा, राजस्थान वालों को राजस्थान का करना पड़ेगा, राइट है सर। ऑयल कोर्स भी कराओगे क्या पंडित जी? सारे करवा दी मैंने, ऑयल सीड करवा दी, खतरनाक पड़ी है वो। और आज से फिर क्लास और चालू हो रही है, दो आज तो नहीं होगी, आज नहीं, कल से करेंगे, दोपहर वाली नहीं हो पाएगी आज तो। आज तो शायद क्लास हम्म, हो भी नहीं पाएगा आज, वो सर छुट्टी पे है, बालूराम जी सर। तो फूल गोभी में प्रोटीन मिलता है, कैल्शियम मिलता है, विटामिन ए सी मिलता है। मारे रे फूल गोभी में प्रोटीन भी मिलेगा, मारे रे फूल गोभी में कैल्शियम भी मिलेगो, साथ में मिलेगो विटामिन ए सी, साथ में मिलेगो विटामिन ए और सी। तो ये मिलते हैं फूल गोभी में। मारे रे फूल गोभी में प्रोटीन मिलेगो, मारे रे फूल गोभी में प्रोटीन मिल गयो। यूपी में बता दीजिएगा। अब बेटी यूपी का तो मुझे ध्यान नहीं है ना बेटा, हमारे तो वो किताबों में ही राजस्थान वाला आता है। यूपी का तो आप मुझे व्हाट्सएप पे डाल देना, देख के मैं बता दूंगा बच्चों को कल, अभी तो बाकी है वैसे भी, वहां का मुझे पता नहीं ना बेटा। तो एक ही तो लाइन आई है बेटी, एक लाइन, इतना तो देख लेना भाई, मैं देख लूंगी सर, है ना। एक ही लाइन आई, बाकी तो सब में सेम ही चल रही है, पूरे हिंदुस्तान में सेम चल रही है। तो प्रोटीन मिल गई फूल गोभी में, प्रोटीन मिल गई फूल गोभी में, कैल्शियम मिल गयो फूल गोभी में, विटामिन ए सी बी फूल गोभी में। सब्जी बनाए लो। एक तो इसकी बनती है सब्जी, जो आप लोगों ने जरूर फूल गोभी की सब्जी खाई होगी, फेवरेट भी होगी, जो आपकी फेवरेट भी होगी। तो सब्जी बनती है, अचार बनाए लो। आपके शहर में आ गया है श्रीनाथ वालों का अचार, गोभी का अचार। सुना होगा ऐसे कभी कोई गाड़ी आई होगी तो, आइए चलिए आइए चलिए आइए, आपके शहर में आ गई है फलाना फलाना वालों की गाड़ी, आपके लिए लेके आइए शानदार अचार, आलू का अचार, गाजर का अचार, फूल गोभी का अचार। तो इस अचार तो बनता है, फूल गोभी का अचार अभी भी सुना ना आपने गाड़ी के अंदर अचार। सूप बनता है, टमाटर का सूप बना लो, गोभी का भी सूप बना लो, सब्जी बना लो।
अचार सूप भी बनवाए लो। ठीक है भाई। फूल गोभी की अगेती किस्मों में सूर्य की सीधे किरणें पड़ती है, उस पीले पड़ जाता है, इसलिए अगेती में ज्यादा, इसलिए अपनाते हैं ब्लांचिंग। बाकी लेंगे कल, टाइम हो गया ऑफलाइन क्लास का, आधी गोभी कल लेंगे, जलवायु से कल चालू करेंगे। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इतना प्यार इतना स्नेह दिखाने के लिए। फिर मिलेंगे शाम को सात बजे तूफानी क्लास में, कुछ क्वेश्चंस लेके आऊंगा आपके लिए। तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय राजधानी, सत श्री अकाल, सब्बा खैर, वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम साहब।
एग्रीकल्चर में है शानदार करियर और एग्रीकल्चर मतलब राजधानी फाउंडा PachKodia JAIPUR राजस्थान।
एग्रीकल्चर में राजस्थान ही नहीं, नॉर्थ इंडिया का किंग कौन, फैसला आप करें।
राजधानी फाउंडा ने इस साल दी है ICAR में हिंदुस्तान की कैटेगरी की आठवीं रैंक और सामान्य वर्ग की साठवीं रैंक। राजस्थान JET 2020 में टॉप 10 में से 8 विद्यार्थी, टॉप 50 में 22 विद्यार्थी राजधानी फाउंडा PachKodia के। बिना JET सीधे प्रवेश 2019 में राजस्थान की तिरसठ परसेंट सीटों पर राजधानी ने किया कब्जा। जहां 90 प्रतिशत बच्चे कर रहे हैं बारहवीं के बाद तैयारी में एक दो साल खराब, वहीं राजधानी ने मचा रहे धूम। बारहवीं के साथ ही JET 2020 में 480 में से निशांत यादव ने प्राप्त किए 408 नंबर, यश शर्मा ने तीन सौ चौरानवे नंबर। इस वर्ष इंस्पायर अवार्ड के रूप में मिलने वाली है दो करोड़ साठ लाख रुपए की स्कॉलरशिप। कक्षा 12 के परिणाम में सत्तानवे प्रतिशत या अधिक एक विद्यार्थी, पिचानवे प्रतिशत या अधिक तीन विद्यार्थी, चौरानवे प्रतिशत या अधिक सात विद्यार्थी, तिरानवे प्रतिशत या अधिक ग्यारह विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक चालीस विद्यार्थी, और वो भी ओवरऑल ऑप्शनल सब्जेक्ट में सौ प्रतिशत लाने वाले दो विद्यार्थी, निन्यानवे प्रतिशत या ज्यादा लाने वाले तीन विद्यार्थी, सत्तानवे प्रतिशत या अधिक लाने वाले उन्नीस विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक लाने वाले एक सौ तिरसठ विद्यार्थी।
दसवीं से बारहवीं साइंस व एग्रीकल्चर में अजय कुमार मीणा ने की उनचालीस परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि, रिंकू यादव ने की सैंतीस परसेंट की वृद्धि, नरेश पाटीदार ने छत्तीस परसेंट की वृद्धि।
प्रकृति की गोद में दस बीघा में फैला विशाल कैंपस, आधुनिक सुख सुविधा से युक्त separate girls and boys hostels. Rajdhani education group Pachkodia YouTube channel व मोबाइल ऐप पर रोजाना ऑनलाइन क्लासेस भी। ICAR, JET, BHU, agriculture supervisor, eleven twelfth class के ऑनलाइन कोर्सेज भी उपलब्ध।
ग्यारहवीं बारहवीं के साथ और इसके बाद भी ICAR JET BHU की क्लासेज उपलब्ध।
RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP Pachkodiya Jaipur में शामिल है राजधानी साइंस धारा for preparation of NEET JEE, Rajdhani Founda for preparation of ICAR JET BHU, Rajdhani public senior secondary school for all academic classes, Rajdhani girls and boys hostel with modern facilities और रेजिडेंशियल ब्लॉक। साथ ही विजिट करें www.rajdhanigroup.in। Helpline number nine three one four one three zero one three zero, call nine double zero one double zero one three one four.